हम बार बार आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह की स्थिति है एश्केलॉन में, दक्षिण भाग में दोबारा से हम आए हैं। तो देख सकते हैं कैसी स्थिति यहाँ हो जाती है और इस तरह की स्थिति एश्केलॉन में हर जगह देखने को बार बार मिल रही है। आपने देखा मिसाइल से हमला हो रहा है हमास की तरफ से और उसका जवाब दिया जाता है। हम दूसरी स्टोरी आपको बताने के लिए खड़े हुए थे, लेकिन हमें दूसरी कहानी आपको इसके जरिए बतानी पड़ी। तमाम लोग सड़क पे देख रहे हैं, वहां आप देख सकते हैं एश्केलॉन में अपनी गाड़ियों को रोक के लोग उतर गए थे और वो शेल्टर ले लिए थे। हम भी यहाँ बैठ गए थे, सो गए थे और शेल्टर ले लिए थे और इस तरह से गाड़ियाँ रुकी और फिर अपनी गाड़ियों में बैठ के लोग निकल गए। हमारे साथ जो पायलट थी वो भी गाड़ी से निकली और यहाँ आपको ऐसे लोगों के साथ में होना है जो आपको बता सके कि आपकी जान या आपका शरीर कैसे सुरक्षित रहेगा। तो इस तरह की स्थिति लगातार यहाँ वॉर जोन में आपको देखने को मिलेगा। news18 इंडिया की टीम आपको एश्केलॉन से हर एक रिपोर्ट दे रही है और अभी आपने देखा कि मिसाइल हमला हुआ तो किस तरह की स्थिति बन गई थी। लगातार वॉर जोन से हम आपको दिखा रहे हैं कि कैसे स्थिति, और इस वक्त हम लोग एश्केलॉन में हैं। एश्केलॉन में लगातार मिसाइल से हमला किया जा रहा है हमास की तरफ से और ये कल हमले की तस्वीरें, ये देख सकते हैं किस तरह से यहाँ गिरा था वो मिसाइल और उसके बाद जो उसका असर होता है, स्प्लिंटर्स होते हैं, उससे जो कण निकलते हैं, उससे जो प्रभाव होता है मिसाइल गिरने के बाद, वो यहाँ जो ये लोहे का लोहे का क्या स्थिति हुई है। यहाँ पौधा था एक, उस पौधे की स्थिति क्या हुई आप देख सकते हैं। दूसरी तरफ के पौधों को अगर आप देखेंगे तो पता चलेगा पौधे को पूरा जला दिया और यहाँ जब गिरा उसके बाद वो जो मिसाइल है उसको हटा लिया गया है यहाँ से। और ये देख सकते हैं किस तरह के छेद यहाँ बनते हैं, ये देख सकते हैं मिसाइल गिरने के बाद हुआ है। पेड़ को, इस पौधे की क्या स्थिति है। इस तरह के हालात हर जगह आपको एश्केलॉन में देखने को मिलेंगे और पूरा एश्केलॉन इस वक्त मिसाइल के बीच में है, कह सकते हैं धुएं के बीच में, धमाके के बीच में है। और हमें भी कई बार अपने आप को छुपाना पड़ा, सेफ करना पड़ा, लेकिन ये रोड के हालात देख सकते हैं। यहाँ से उस मिसाइल को हटा लिया है पुलिस ने, आर्मी ने, लेकिन स्थिति ऐसी है जो इस वक्त आपको बयां कर रही है। एश्केलॉन में इसी तरह से लगातार हमले किए जा रहे हैं। एश्केलॉन में है इस वक्त हम लोग, एश्केलॉन से रिपोर्टिंग कर रहे हैं। एश्केलॉन जो कि दक्षिणी शहर है Israel का, और यहाँ से आपको लगातार पल पल की खबर हम news18 इंडिया और news18 पे दे रहे हैं। और ये शहर है इस वक्त घोस्ट सिटी है, म्यूनिसिपैलिटी में आए हैं यहाँ के लोकल में म्यूनिसिपैलिटी में हम कुछ काम से कुछ लॉजिस्टिक इशू क्लियर करने, लेकिन कभी भी यहाँ यहाँ हम मौजूद जरूर है। पहले आपको तस्वीरें दिखा दें। ये शहर देखिए पूरा का पूरा मार्केट बंद है। करम सिंह को कहेंगे वो यहाँ की तस्वीरें दिखाए। पूरा घोस्ट सिटी के तौर पे वीरानगी छाई हुई है।
सारा कुछ बंद है, कुछ भी खुला हुआ नहीं है। तस्वीरों से आपको, वीडियो से अंदाजा लग सकता है कि एश्केलॉन की स्थिति क्या है। हम तेल अवीव में भी थे, लेकिन वहाँ थोड़ा सा हैपनिंग है, यानी वहाँ मिसाइल कम आ रहे हैं, लेकिन सारे शहर वीरान की तरह शांत दिख रहे हैं। शहर पे सन्नाटा है, कोई भी नहीं है। और यहाँ कभी भी आपको मिसाइल अटैक होता है तो हमें छुपना पड़ता है। तो ये यहाँ एश्केलॉन की स्थिति है। आपको बता दें, जो हमारा चैनल देख रहे हैं, Gaza पट्टी is very close from Ashkelon. यहाँ से बहुत नज़दीक है Gaza पट्टी, और Gaza पट्टी में ही Israel हमला कर रहा है और वहीं हमास है। डेथ टॉल 700 से ज़्यादा हमास की तरफ मारे गए हैं, पैलेस्तीन मारे गए हैं, 900 से ज़्यादा इजरायली लोग मारे गए हैं, कुल 1600 से ज़्यादा लोग मारे गए हैं। लेकिन Israel ने आज कहा है कि उसने Gaza पट्टी के बॉर्डर को सिक्योर कर लिया है, लेकिन अभी भी मिसाइल से हमला हो रहा है। देखिए, एश्केलॉन सबसे ज़्यादा प्रभावित है। बड़े शहरों की अगर बात करें, एश्केलॉन से जैसे जैसे आप साउथ की तरफ जाएंगे, Gaza पट्टी की तरफ जाएंगे, वहाँ स्थिति बहुत ही भयावह है, क्योंकि वहाँ हमास है। Israel ने अब हमला करना शुरू कर दिया है, लेकिन जिस शहर में है मिसाइल हमला यहीं हो रहा है, यहीं पे दागे जा रहे हैं। कभी भी सायरन की आवाज़ आती है और हमें यहाँ इन सब जो कोने हैं वहाँ छुपना पड़ता है। इस तरह की स्थिति है यहाँ। तो ये जो एश्केलॉन शहर है सबसे ज़्यादा डेंजरस है, और यहाँ से जैसे जैसे आप साउथ जाएंगे वहाँ आप बड़े मुश्किल में होंगे, बहुत डेंजर में होंगे। Israel का सबसे बड़ा शहर जिस पर सबसे ज़्यादा हमास की तरफ से अटैक हो रहा है वो है एश्केलॉन, जो कि दक्षिण भाग में Israel के। और हमारे साथ एश्केलॉन म्यूनिसिपैलिटी के सीईओ मिस्टर हेजी हैं। He is with me.
Hi.
Hezi, welcome to News 18 Network 18.
Thanks.
What kind of message you want to send from here, from India to other parts of world, because we are from India and we are here to cover this war. What is the situation here?
So I think that before even uh, uh, speaking about the situation, I think it's a good opportunity to thank to India Prime Minister that support us in this uh, very, uh, uh, it's really to define even the situation. So thank you very much to uh, uh, India Prime Minister. What we see here that we are speaking about terrorism, uh, you know, when I'm trying to define those people, I cannot really uh, define them as human. You probably all saw those pictures. Uh, you probably go to visit the border, you see um, uh, those pictures in yourself as well. So the situation is quite, uh, from one hand, very stressful.
Stressful, dangerous.
Uh,
Uh, I have uh, seen multiple missiles yesterday, today.
you're right.
We, we, ha- we had to take shelter when there was missile from Hamas.
Yeah.
So have you secured uh, the Gaza Strip? Your army secured Gaza Strip?
So for now, as far as we know, the border is secured, uh, from this aspect.
But, uh, Ashkelon is not yet secured from missile.
For this is, you're right.
Border is secured through land, but, uh, air is not secured.
You are right. This is exactly what is, what, uh, I was about to say. Just to give you a clue what happened starting start Saturday, we got here, we hit it by more than 600 missiles. We have more than two from Saturday till today.
Yesterday 600, first day. Yeah.
From Saturday till today, uh, more than 200 of them actually hit buildings. You can see behind you a building that was hit.
Total 600 missiles, uh, hit to Ashkelon, 200, 600 to Ashkelon.
200, six, I will expand 600 where, uh, uh, we were hit by 220 out of, uh, 600. Uh, uh, a part of them actually were by Iron.
480, uh, 380 you diverted or you, um, you your army or your yeah, iron rod you.
By Iron, yes, we have we Iron made, yes, of course, by Iron Dome system. So we're hit more than 400, but the fact is that more 200 hit it actually buildings, houses, kindergartens, schools, etc. So as I said, you can see behind you the damage just of one building.
Just we can see the damage here. We can see the damage here. Out of 600 missiles hit from Hamas, 400 missiles have been shot down.
You're right.
400 missiles have been shot down. 220 hit the buildings and other parts of Ashkelon. Uh, yeah.
All right. And just to explain, just you see just one hit, and you can see around here all this, uh, parking area, those cars, and we are speaking now just about the properties. Try to think about all the people, all the children that were, uh, in the house while, uh, the missile hits. Uh, so this is our day-to-day starting uh, uh, Saturday. I think that it's a good opportunity to thanks to all our people that support us in Ashkelon. We have more than 170,000, uh, uh, citizens here around. We got, uh, we got a, a very, uh, uh, a good, uh, support from them, and it's really a good opportunity to thank them as well.
Thank you for talking to us. Uh, my last question to you is that, uh, how many people are hostage under Hamas?
So actually, we, we, we don't really, we can.
Have the real number.
Actually, for we, we know f-, in, in our city what is the number. We cannot really share it. Uh, uh, so, so I will keep it with me, uh, in this stage.
Okay. Mister Heji, the Ashkelon municipality CEO was with me and ये कह रहे थे कि किस तरह से अब तक 600 मिसाइल से हमला किया गया हमास की तरफ से, करीब 400 मिसाइल को गिरा दिया गया, 220 मिसाइल या तो बिल्डिंग पे गिरे या सड़क पे गिरे या जो स्ट्रक्चर है वहां पर गिरे। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इन्होंने धन्यवाद किया है कि आतंकवाद के मसले पे जिस तरह से भारत ने Israel का समर्थन किया है।